असलाम अलीकों, उमीद करता हूँ, आप सब लोग ठीक होंगे काफी लोग request कर रहे थे Newfoundland and Labrador की जो virtual event होने जा रहा है January 24, 2024 में Middle East, South Asia का इसका पूछ रहे थे का सार, इसकी requirement क्या है, कौन अलीजी बाल है इसके लिए और इसमें applies हम कैसे कर सकते हैं तो आज मैं आपको इसमें बताऊंगा कि आप लोग कैसे apply कर सकते हैं step by step मैं आपको guide करूँगा, इसमें आपने CV कैसे बनानी है वो कैसे आपने upload करनी है, और आपने submission कैसे करनी है इसमें तो सारी detail आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कुछ लोगों ने consultant से भी बात की है, वो कह रहे थे कि हम आपका apply भी कर देंगे, Canadian based CV भी बना देंगे और हम आपसे पैसे वगएरा चार्च करेंगे जो उनकी fees है इसमें आपको कोई fees वगएरा भी नहीं देनी है, कुछ भी नहीं देनी है आपको किसी की help की भी जरूरा नहीं पड़ेगी, अगर आप ये वीडियो देखेंगे और ऐसे apply करेंगे, तो आपका इंशालला जरूर अपलाई हो जाएगा और आपको response भी आ जाएगा, बाकि और भी country'ों के इसमें event हो रहे हैं वो भी ऐसे same apply कर सकते हैं, लेकिन उनकी date वगहरा change है ये सिरफ South Asia में है, ये उनके लिए event है इसमें आपका जो सबसे बड़ा benefit है, आप apply करेंगे employer वहाँ पे होगा, immigration officer वहाँ पे होगे जो भी आपका question होगा, आप उनलाइन उनसे पूछ सकते हैं आप उनसे अपने question वगहरा करेंगे, वो आपको इसका answer भी देंगे कि जो भी requirement है, date वगहरा है, वो मैं आपको सारी आपको laptop की screen पे दिखा देता हूँ, और आपने वैसे apply करना है तो अभी हम चलते हैं laptop की screen पे यहां पे हम लिखेंगे, नियोफ और लैंड का, उसके बाद यहां पे क्लिक करेंगे, जैसे यह क्लिक किया है, तो यहां पे आप आप देख रहे हैं, यह उनकी official website है, वो open हो गया है, नियोफ और लैंड और कैनिडा, तो यहां पे आपने registration अपनी करनी है, वो भी उसका मैं आपको बता देता हूँ, यह लिखावा भी है, Immigration Virtual Fair, यह जो इमेंट होने जा रहा है, अब यहां पे आप लोग अपकार सकते हैं, जो Virtual Immigration Fair, Middle East, South Asia, तो यह इनका इमेंट है, 24 जनवरी दो हजार चोबिस को 6 पीम, स्टेंडर टाइम जो है, और registration आपने यहां पे करनी है, औ अगर जिनका registered है, तो यहां पे login करेंगे, अब यह देखें, आपने अटेंड करना है, receive direct access to employer hire in your field, आपको employer खुद हाईर करेगा, आप से online वो बात करेगा आप से, और यह सारी update यहां पे दियुए है, कि आपने resume कैसे आपने अपनी upload करनी है, attend live immigration program, information session and ask, question directly to immigration officer, आप direct question भी कर सकते हैं, immigration officer भी वहां पे होगा, आप उनसे अपने सवाल जवाब जो भी आपका है, आप उनसे कर सकते हैं, तो इसका बहुत बड़ा advantage है, इस program का, तो यह इसकी सारी detail यहां पे लिखी हुई है, बाकी मैं आपको और भी नीचे इसका बता देता हूँ, कि और इसकी क्या क्या requirement है, क्या क्या field है इसमें, अब यह इसमें लिखा हुआ है, question भी लिखा हुआ है, अगर आपने कुछ question करने हैं, या कुछ आपने पूछना है, तो आप इनको dragged email भी कर सकते हैं, वो आपको इसका response भी यहां प, जो आपको response भी इसका दे देंगे, बाक कि और किसी में आते हैं, वो भी यहां पे अपने event को slack करके अपने registration कर सकते हैं, यह लेकर साथ pod लिखा हुआ है, आप उनको click करें, आप इसको click करें, और उनको message भी आप कर सकते हैं, तो अभी हम करते हैं, register, जैसे ही, आप click करेंगे, तो यह आपके पास सार information आजाएगी, आपने नाम है, वो आपने नाम अपने यहां पे लिखना है, ठीक है, फर्स नाम आपका जो भी है, XYZ मैं यहां पे कोई भी लिख देता हूं, लास नेम आपने यहां पे लिखना है, ठीक है, लास नेम अगर आपका जैसे फर्स नेम है, पार एक्जेम्पल मुहम्मद और ल पास नेम जो भी आएगा खान आएगा तो वो आपने यहां पे लिख देना है ठीक है इमेल आपने यहां पे ऐसी आपने देनी है जो आपकी लगे कि यह वाकिया ही कोई परोफेशनल इमेल है आपने अगर नहीं आपके पास परोफेशनल तो आपने बना देनी है अपने नाम से जैसे यहाँ पर आया है मुहमद अली खान उसके साथ कुछ ऐसे लगा दें कि आपकी वो परोफेशनल इमेल लगे अगर एडजीमेल.com नहीं आता है A.D. मुहम्मद A.L.I. A.G. आप लिखे ठीक है मुहम्मद अली आपने लिखे और मुहम्मद अली खान आपने लिखना है फिर उसके बाद अगर ये नहीं आ रहे आपके पास तो फिर आप अपनी जी मेल में ये जी मेल में नाम लिखें करें कि शायद आपके पास आजे वरना वो नीचे अप्सिह आरे होते हैं कि क्या क्या यहां पर आरहा है तो आ हक यहां पर जी मेल डाट कम लिखें ठीक है अब आप किस कंट्री के शीटीजन है वो आपने लिखना है ये अपने देखना है आप यहाँ पे पी कलिक किया तो पाकिस्तान है इंडिया बंगला देश है जो भी है वो आप यहाँ पे अपना स्लेक्ट कर दें उसके बाद आ जाता है कंट्री आफ रेजिडेंट अगर आप किसी और कंट्री के रेजिडेंट है तो वो लिखें पाकिस्तान के हैं आपका क्या एजूकेशन लेवल है, मास्टर किया हुआ है, अगर आपने कोई डिपलोमा किया हुआ है, कोई ट्रेड में आपके पास सिट्फिकेशन है, बैचलर है, स्केंडरी है, नान स्केंडरी है, तो वो आपने यहां पे अपना कर देना है, स्केंडरी है, तो वो आपने जो अब बारह है पाकिस्तान में मेरा ख्याल वो इसके बराबर है कोई बाकी आपके पास यहां पे कोई वर्क एक्सपिरियंस है आप अपने वर्क एक्सपिरियंस की भी यहां पे डिटेल उनको दे सकते हैं ठीक है एगरी कल्चर का है आपके पास एवियेशन का है आटमोटि आपके आपके जाएंस, आप इसाम भी दे सकते हैं अगर नहीं आपको यहां पे कोई मिल रहा तो आप इस आधर में कुलिक कर सकते हैं ठीक है अधर आपके प्र आप document अपनी डिटेल दे दे कि यह यह estoušे हैं कि अगिस्तान मेरे पास वह यहinen पर कोई wii experience लिख सकते हैं अब बार इसके बार और जाता है लैंग्विच का अब इसके बार शाही आता हि अब कि अभी न सी ए ऍके यू टेस्ट होता है गांडा है ये आपने ये हैं आपने अगर दी आधिया है तो आपने इसमें कर देना है नो अगर रगार सकते भी तो आप नींचे । आपको इंगलिश आती है ऑना थोड़ी बूर नहीं आपको सभी इंगलिश आनी चाहिए जैसे आप अपनी जबान बोल लेते हैं पाकिस्तान में अर्दू हो गई पश्टो इंगलिश रहा की कोई भी है वो आती है तो आपने येस करना है नहीं आती है तो आपने नो कर देना है आ जाता है फिर इंगलिश लेंगविज का आ रहा है कि आपने कोई एक्जाम वगहरा दिया हुआ है या नहीं दिया है अगर आपने कोई एक्जाम दिया है आपके पास उसका रिजल्ट है तो वो भी आप इसमें येस नो कर सकते हैं नहीं आपने नो करना है फिर उसके ब तो फ्रेंच नहीं आईगी अगर आती है तो आप येस करें नहीं तो अधरवाइज़ आप नो कर दें ठीक है फिर उसके बाद ये सेम आ रहा है कि अगर आपको फ्रेंच आती है या आपने कोई एक्जैम वगरा दिया हुआ है तो आप इसमें अपना येस और नो कर सकते हैं तो आपने इसको भी नो करना है अब उसके बाद फिर आप्शन आ जाता है इन विच कंट्री डिट यू अटेंड पॉस्कंट्री एजुकेशन आपने किस कंट्री में किया है तो आप अपने कंट्री का यहां पे लिखेंगे ठीक है पाकिस्तान से किया है तो पाकिस्तान का तो अगर आपने कहीं और से की हैं तो वहां का लिख दे उसके बाद आपने अपने तीन क्वेस्टन कर सकते हैं तीन क्वेस्टन करके उसके बाद तो आपको इसका response भी दे जाएंगे फिर इसके बाद आता है what are you hoping to gain from attending the virtual event आपके क्या hoping है आप यह क्यों अटेंड करना चाहरे हैं आप यहां पे भी लिख सकते हैं इंटर response 123 तक आप लिख सकते हैं उसके बाद आ जाता है how did you find out about this event कि इस event का आपको कहां से पता चला है social media से आपको पता चला है तो आप सोशल मेडिया लिख सकते हैं आपका कोई friend family member कोई रहता है Newfoundland और लैबराढ़ूर में आप उनका लिख सकते हैं या आधर में लिखेंगे, अधर में लिखेंगे तो भई हमें पता चला है के हमारे वहां पर रेड़ीटेव रहते हैं केनड़ नहीं तो आध यहां पर सिर्जेस केनड़ा भी लिख सकते हैं अ compliments आफ यहां पर имेरा सोशल मेडिया भी क्लिक करें खीक है औम किसी के पास कनडियन बेats यह यहां पर किसी कना प्रण गेसर wrap कर दे तो और जाएगा उसमें यहां पर क्लिक करेंगे आटैजसering सिवी टेमपन आप जाएगा उपन करना है उपन है सब गू खूरानेहेमन कर आप पर जाएगा­ण ठीक है अब आपने इस हिसाब से सीवी वगेर आपनी बनानी है यह आपको याद रहे कि सीवी यहां पे होती है दो पेचकी होती है एक पेचकी नहीं होती है ठीक है आप अपना यहां पे नाम देंगे कॉंटेक्ट नमबर देंगे आपका पैशन किया है आपके पास skill कौन से है, work experience, education, professional certification, आपके पास कौन कौन सी है, वो सारी detail आपने इन दो पेजों में देनी है, फिर first name and family name, city, यह अपने सारा यहां पे ऐसे लिखना है, जैसे इन्होंने आपको example दी हुई है, अगर आप current कहीं पे job करने हैं, तो आपने उसका लिखना है, आपक यहां पे लिख दे, ठीक है, आपके पास ओरा skill कौन से है, computer का, आपको पता है, उसका आपने लिखना है, बाकि यह सारा ऐसे आपनी, अपनी resume बना के, उसके बाद, आपने safe करके, वो आपके laptop में आ जाएगी और आपने यहां पे upload कर देनी है, ठीक है, फिर उसके बाद जी के बाद email आपको रसीब हो जाएगी, जो email आपने यहां पे दी होगी, उस पर email आईगी कि registration जो आपने कराई है, वो रसीब हो गई है, तो next पिर आपको बताएंगे कि आगे आपके इसका क्या होगा, तो यह बहुत ही अच्छा है, आप लोग इसको जरूर अपने यहां पे जरूर नहीं होगी, किसी चीज़ की भी आपको जरूर नहीं, आपको LMIA की भी जरूर नहीं एंट्रेक्ट, आपको एंप्लाइर हायर करेगा, और आप सीजा कैनेडा आजाएंगे न्यू फॉल लैंड एंड लेबराड़ में